नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भाजपा ने राज्य सरकार के खिलाफ जारी किया आरोप पत्र। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने आरोप पत्र जारी करते हुए कहा है कि राज्य सरकार भ्रष्टाचारियों को संरक्षण दे रही है। सत्ता में शामिल लोगों की तिजोरी तक भ्रष्टाचार का पैसा पहुंच रहा है। मंत्री के आपस सचिव के नौकर के यहाँ से छापे में 35 करोड़ रुपए मिले हैं। ऐसे में मंत्री और सचिव के यहाँ छापा मारने पर कितने रुपए मिलेंगे, इसका अनुमान लगा पाना भी मुश्किल है। उन्होंने कहा है कि झारखंड में सत्ता पर बैठे लोग राज्य को लूटने और कमाने में लगे हैं। कांग्रेस आदिवासियों को कीड़ा मकोड़ा की तरह समझती है। कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा की दोस्ती किसी से छिपी नहीं है। कांग्रेस शुरू से झारखंड और झारखंड वासियों की विरोधी रही है। विधायक सीपी सिन्हा ने कहा है कि सत्ता संभालने के बाद चंपाई सोरेन ने सदन में कहा था कि यह हेमंत सरकार पार्ट टू होगी। यह सरकार भ्रष्टाचार की परत टू है, उससे भी बढ़कर निकल रही है। भाजपा की ओर से जारी 28 पन्ने के आरोप पत्र में हेमंत सरकार के भ्रष्टाचार का जिक्र है। साथ ही हेमंत सरकार पार्ट टू चंपाई सरकार के कारनामों का भी जिक्र किया गया है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा किए गए वादे और उसके हकीकत को बयां किया गया है। आरोप पत्र में मोदी सरकार द्वारा पिछले 10 साल में झारखंड को किए गए सहयोग की विस्तृत जानकारी भी दी गई है। झारखंड में दो दिन तक बारिश। पिछले कई दिनों से प्रचंड गर्मी झेल रहे रांची समेत पूरे राज्य के लोगों ने पिछले 24 घंटे में आंधी बारिश के बाद राहत की सांस ली है। रांची समेत अन्य जिलों का अधिकतम तापमान बुधवार को 4 से 5 डिग्री तक नीचे आ गया है। वहीं हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रही। हवा के बदले रुख के कारण 9 और 10 मई को रांची समेत पूरे राज्य में बारिश होगी। इस दौरान आंधी के साथ कहीं-कहीं वज्रपात भी होगा। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान के उत्तर पूर्वी भाग में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन और असम के दक्षिणी हिस्से तक निम्न दबाव वाली ट्रफ लाइन बनी है। यह यूपी, झारखंड, बंगाल के गंगा क्षेत्र से लेकर असम तक से गुजर रहा है। इसी के चलते ही मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। बेरोजगारी और महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा, तेजस्वी यादव। बिहार के नेता प्रतिपक्ष सह पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा है कि इस चुनाव में असल मुद्दा बेरोजगारी और महंगाई है। नरेंद्र मोदी झूठ बोलने की फैक्ट्री है, वह इतना झूठ बोलते हैं कि गोबर को भी हलवा बना देते हैं। परंतु केंद्र में अगर इंडी गठबंधन की सरकार बनती है तो देश के एक करोड़ नौजवानों को प्रत्येक साल नौकरी दी जाएगी। सभी बहनों को प्रत्येक साल एक लाख रुपए एक मुश्त दिया जाएगा। गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये में दिए जाएंगे। तेजस्वी यादव पलामू जिले के छतरपुर शहर के राजकीयकृत प्लस टू हाई स्कूल के मैदान में राजद प्रत्याशी ममता भुइयां के पक्ष में बुधवार को चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे। तेजस्वी यादव ने कहा है कि नरेंद्र मोदी ने झारखंड के साथ सौतेला व्यवहार किया है। न गरीबी हटाई, न लोगों के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए ही डाले और न अच्छे दिन लाया।
निजी स्कूलों की ऑनलाइन कक्षा पर रोक लगाने की मांग छात्र संघ। Jharkhand छात्र संघ की ओर से निजी स्कूलों की ओर से ली जा रही ऑनलाइन क्लास पर रोक लगाने की मांग को लेकर बुधवार को सचिव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग Jharkhand सरकार को मांग पत्र भेजा गया। Jharkhand छात्र संघ के केंद्रीय अध्यक्ष एस अली ने कहा है कि बढ़ती गर्मी को देखते हुए और बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से बीते 29 अप्रैल से सभी प्रकार के स्कूलों में केजी से आठवीं तक की कक्षाएँ स्थगित कर दी गई है, लेकिन निजी स्कूल निर्देशों का उल्लंघन करते हुए मनमाने तरीके से प्री नर्सरी से आठवीं कक्षा के क्लास तक के विद्यार्थियों की ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं। उन्होंने कहा, स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है कि एक दिन में चार घंटे चलने वाली ऑनलाइन पढ़ाई से बच्चे के शारीरिक व मानसिक सेहत पर असर पड़ रहा है। छोटे बच्चे ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। बच्चों को आंखों में दिक्कत और सिर दर्द की शिकायत आ रही है। उनके स्वभाव में भी चिड़चिड़ापन आ रहा है। इससे अभिभावक भी चिंतित हैं। आकांक्षा परीक्षा का रिजल्ट जारी, 521 परीक्षार्थी सफल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने बुधवार को आकांक्षा प्रवेश परीक्षा 2024 का परिणाम जारी कर दिया है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो, उपाध्यक्ष विनोद सिंह और सचिव सच्चिदानंद द्विवेदी तिग्गा ने परिणाम जारी किए। परीक्षा में 521 परीक्षार्थी सफल हुए हैं। बता दें, इंजीनियरिंग के लिए 227, मेडिकल के लिए 150 और क्लैट के लिए 144 परीक्षार्थी सफल हुए हैं। तीन मार्च को आकांक्षा परीक्षा आयोजन किया गया था। 114 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित परीक्षा में इंजीनियरिंग के लिए उन्नीस हज़ार सात सौ इकहत्तर, मेडिकल के लिए तेईस हज़ार आठ सौ पचपन और क्लैट के लिए चार हज़ार नब्बे परीक्षार्थी शामिल हुए थे। बता दें, इंजीनियरिंग के लिए सामान्य श्रेणी से नब्बे परीक्षार्थी पास हुए हैं। वहीं मेडिकल के लिए सामान्य श्रेणी से साठ परीक्षार्थी सफल हुए हैं। सरना झरना का राजनीतिक इस्तेमाल पर रोक। राजनीतिक कार्यक्रमों में सरना आदिवासियों के धार्मिक सरना झंडा इस्तेमाल को लेकर आदिवासी संगठनों में ही आपसी विवाद उत्पन्न हो गया। बुधवार को सरना झंडा का राजनीतिक कार्यक्रम में इस्तेमाल के विरोध में केंद्रीय धुमकुड़िया भवन करमटोली में एक बैठक आयोजित की गई। बैठक में थोड़े से विवाद के बाद सर्वसम्मत निर्णय लिया गया कि राजनीतिक कार्यक्रमों में सरना झंडा का इस्तेमाल किसी भी हाल में नहीं होने दिया जाएगा। बैठक में आदिवासी समन्वय समिति के संयोजक लक्ष्मी नारायण मुंडा और कांके सरना समिति के अध्यक्ष डब्लू मुंडा, आदिवासी सदान मोर्चा के सूरज टोपरो सहित कई आदिवासी एवं सामाजिक संगठनों के लोग उपस्थित थे। बैठक में हाल में संपन्न न्याय उलगुलान महारैली और सुबोध कांत सहाय के नामांकन सभा में सरना झंडा इस्तेमाल का विरोध किया गया। बीच बैठक में ही केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की कुंदरसी मुंडा, जय आदिवासी केंद्रीय परिषद की निरंजना हेरेंज, आदिवासी जन परिषद के अध्यक्ष भी पहुंचे थे।
ईडी की कार्रवाई पर मंत्री आलमगीर का बयान, कहा जांच चल रही है। Jharkhand सरकार के मंत्री आलमगीर आलम ने ईडी द्वारा अभी की जा रही कार्रवाई पर प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने कहा है कि जांच के बाद दूध का दूध और पानी का पानी होगा। दरअसल ईडी ने रांची के कई स्थानों पर छापेमारी की है और मंत्री आलमगीर आलम के पीए संजीव लाल और उनके सहायक को पूछताछ के बाद गिरफ्तार किया है। वहीं छापेमारी में ईडी ने करोड़ों रुपए नकद राशि बरामद की है। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने मंत्री आलमगीर आलम के पीए संजीव लाल और उनके सहायक जहांगीर को लेकर Jharkhand मंत्रालय पहुंची है। सीएम चंपाई सोरेन और कल्पना सोरेन 10 मई को साहेबगंज। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन और पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन 10 मई को साहेबगंज आएंगे। इंडिया गठबंधन प्रत्याशी विजय हांसदा के नामांकन कार्यक्रम में सीएम शामिल होंगे और चुनावी सभा को भी संबोधित करेंगे। जानकारी के अनुसार सीएम चंपाई सोरेन हेलीकॉप्टर से जिरवाबाड़ी थाना क्षेत्र के पुलिस लाइन मैदान पहुंचेंगे। वहीं नगर थाना क्षेत्र के रेलवे जनरल इंस्टीट्यूट के मैदान में मुख्यमंत्री उपस्थित लोगों को संबोधित करेंगे। सीएम चंपाई सोरेन और कल्पना सोरेन इंडिया गठबंधन प्रत्याशी विजय हांसदा के पक्ष में लोगों से वोट देने की अपील करेंगे। उसी दिन गठबंधन प्रत्याशी विजय हांसदा अपना नामांकन पर्चा भी दाखिल करेंगे। सरना धर्म कोड पर कुछ क्यों नहीं बोलते बाबूलाल सुप्रियो भट्टाचार्य। देश में लोकसभा का चुनाव चल रहा है। तीन चरणों के मतदान संपन्न हो गए हैं। सभी दल के लोगों ने अपने अपने बड़े दावे किए हैं। जेएमएम के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने दावा किया है कि लोकसभा चुनाव में बीजेपी हार रही है। इस दौरान उन्होंने पीएम मोदी पर भी निशाना साधा और कहा है कि चुनाव में पीएम जिस तरह के भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे तय हो गया है कि जनता क्या सोच रही है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि बीजेपी का कल जो मिलन समारोह हुआ वह क्या दिखाता है। कल हज का कार्यक्रम आया जिसमें एक दिन का वक्त दिया गया। हज में जाने से पहले बहुत कुछ करना पड़ता है। एक दिन में ट्रेन में सीट की भी बुकिंग नहीं होगी। सुप्रियो भट्टाचार्य ने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी से सवाल किया है और पूछा है कि वो सरना धर्म कोड पर क्यों नहीं बोल रहे हैं। ओबीसी का आरक्षण 27 से घटाकर 14 कैसे लाए थे। बाबूलाल बताए, ईडब्ल्यूएस का आरक्षण लाकर इन्होंने ओबीसी के आरक्षण पर प्रहार नहीं किया। वहीं बाबूलाल पर तंज कसते हुए सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि जो नेता संविधान बदलने की बात करते हैं उसके साथ वो रोड शो कर रहे हैं। कोडरमा में वज्रपात से दो लोगों की मौत। कोडरमा जिले में वज्रपात की दो अलग अलग घटनाओं में दो लोगों की मौत हो गई है। पहली घटना मंगलवार देर शाम सतगावां थाना अंतर्गत ढाबा में हुई, जहां वज्रपात से संजय राजवंशी 45 वर्षीय की मौत हो गई। वहीं मंगलवार देर शाम आंधी और बारिश के बाद वज्रपात ने घर के पास बैठे संजय राजवंशी को अपनी चपेट में ले लिया। उसे कोडरमा सदर अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे भी मृत घोषित कर दिया है।
संजीव लाल पर चंपई सोरेन सरकार लेगी कड़ा एक्शन। ईडी की छापेमारी पर आलमगीर आलम के अपर सचिव संजीव लाल के नौकर के घर पर बत्तीस पॉइंट दो जीरो करोड़ रुपए पाए जाने के सवाल पर झामुमो के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि सरकार उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगी। सरकारी अफसर के इस कुकृत्य को सरकार ने गंभीरता से लिया है। पार्टी सरकार से ऐसे अफसरों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग करती है। श्री भट्टाचार्य झामुमो कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने मुस्लिम समुदाय के सबसे पवित्र तीर्थ यात्रा हज को लेकर जारी शॉर्ट नोटिस पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने 7 मई को नोटिस जारी किया और 9 मई को कोलकाता एयरपोर्ट पर रिपोर्ट करने का फरमान जारी किया है। देश का चौथे चरण और झारखंड में पहले चरण का चुनाव 13 मई को होना है। तो क्या यह समझा जाए कि मुस्लिम वर्ग अपने मताधिकार का प्रयोग न करे, इसलिए यह शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है। मतदान केंद्रों पर 4D कैमरे से होगी निगरानी। निर्वाचन आयोग लोकसभा चुनाव को निष्पक्ष कराने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। इसी क्रम में अब चुनाव आयोग नई तकनीक के साथ चुनाव में मदद लेने वाला है। अब चुनाव आयोग सभी मतदान केंद्रों पर 4D कैमरे के माध्यम से वेब कास्टिंग करेगा। इस वेब कास्टिंग पर मुख्य निर्वाचन कार्यालय, जिला निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय के साथ भारत निर्वाचन आयोग के स्तर से मॉनिटरिंग की जाएगी। इस बार मतदान केंद्र के अंदर एवं बाहर दोनों ओर के फीड पर विभिन्न स्तरों से मॉनिटरिंग की जाएगी। यह जानकारी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताई है। के रवि कुमार बुधवार को निर्वाचन सदन के कार्यालय में सभी जिलों में वेबकास्टिंग, जीपीएस ट्रैकिंग एवं व्हीकल मैनेजमेंट हेतु गठित सेल के नोडल पदाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिलों में निर्वाचन संबंधी चल रही तैयारियों की समीक्षा कर रहे थे। रांची के ओरमांझी में कार से मिले पैंतालीस पॉइंट नौ जीरो लाख रुपए। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर वाहनों की जांच की जा रही है। इसी क्रम में पुलिस को बुधवार को बड़ी सफलता मिली है। झारखंड के रांची रामगढ़ उच्च पथ टोल प्लाजा बनखेरता के समीप वाहन चेकिंग के क्रम में कार से पैंतालीस पॉइंट नौ जीरो लाख रुपए बरामद किए गए। इसके साथ ही तीन युवकों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। बता दें, रामगढ़ पुलिस वाहन की चेकिंग कर रही थी। इसी दौरान वहां से एक कार गुजर रही थी। पुलिस ने कार की तलाशी ली। इस क्रम में छह बैग में कुल पैंतालीस लाख नब्बे हजार कैश पुलिस ने जब्त किए हैं। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर लगातार वाहन जांच अभियान चलाया जा रहा है। एमआरपी से अधिक पर शराब बिक्री पर कार्रवाई, इक्कीस भेजे गए जेल, 24 नौकरी से बर्खास्त। पलामू उत्पाद की ओर से लोकसभा चुनाव को लेकर आदर्श आचार संहिता लगने के बाद और इससे पहले की गई कार्रवाई में बड़ी उपलब्धि हासिल की गई है। उत्पाद अधीक्षक सुधीर कुमार ने बुधवार को अपने कार्यालय में उपलब्धियां गिनाते हुए बताया है कि विभाग जेएसबीसीएल द्वारा सभी अंचलों में संचालित खुदरा उत्पाद दुकानों में नियमानुसार शराब बिक्री कराने के लिए तत्पर है एवं स्थिति को भी नियंत्रण में रखे हुए हैं। किसी भी दुकान में एमआरपी से अधिक मूल्य पर मदिरा बिक्री की जाती है तो तत्काल कार्रवाई करने के लिए तीन उत्पाद पदाधिकारी की नियुक्ति की गई है। अब तक की गई कार्रवाई में इक्कीस लोगों को जेल भेजा गया, जबकि 24 को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है।
उन्होंने आम लोगों से इस संबंध में किसी प्रकार की शिकायत के लिए उत्पाद अंचल अवर निरीक्षक के मोबाइल नंबर छः दो जीरो एक दो तीन पाँच जीरो सात नौ, दूसरा मोबाइल नंबर नौ एक नौ नौ आठ नौ चार पाँच पाँच जीरो पर भी सूचना देने की अपील की है ताकि शिकायत का निवारण किया जा सके। गढ़वा में महिला को रौंदते हुए घर में घुसा ट्रैक्टर। गढ़वा जिले के कांडी थाना क्षेत्र के मझियाव सुंडीपुर मुख्य सड़क स्थित रानाडी गांव में ट्रैक्टर एक महिला को रौंदते हुए घर में जा घुसा। इसमें कलई पासवान की पत्नी चंद्रावती देवी पचपन वर्षीय की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि एक छोटी बच्ची घायल हो गई है। इस सड़क हादसे में कुछ लोग बाल बाल बच गए, वहीं दो घरों का बरामदा समेत बिजली का खंभा क्षतिग्रस्त हो गया है। धन्यवाद।